हेलो दोस्तों, हमारे पास क्वेश्चन दे रखे है, ए किसी कार्य को 18 दिन में, बी 20 दिन में, सी 30 दिन में पूरा करता है। बी और सी मिलकर इस कार्य को आरंभ करते हैं दोस्तों, किंतु 2 दिन बाद वे कार्य को छोड़कर चले जाते हैं। तो शेष कार्य को पूरा करने में ए को कितना समय लगेगा? इसमें तीन दे रखे दोस्तों, तीन कौन कौन से, ए बी सी, यानी कि ए उस कार्य को कितने दिन में करता है, 18 दिन में। बी उस कार्य को कितने दिन में करेगा दोस्तों, बी करेगा उसको 20 दिन में, और सी करेगा 30 दिन में। ये आया दोस्तों हमारे पास। अब इनका हम एलसीएम ले लेंगे। एलसीएम कितना आएगा दोस्तों, एलसीएम आएगा इनका 180। जो ये 180 आया दोस्तों, ये टोटल काम आया हमारे पास। अब हम निकाल लेंगे एक दिन की इनकी एफिशिएंसी, यानी कि एक दिन में कितना काम करेंगे, ठीक है। तो अठा-, 180 को 18 से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, 10, यानी कि ए एक दिन में 10 कार्य करता है। बी कितना करेगा, हम इसको इससे डिवाइड करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा 9, तो बी एक दिन में 9 कार्य करेगा। तो सी कितना करेगा दोस्तों, 180 को 30 से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास आएगा 6, यानी कि सी कितने दिन में करेगा कार्य, 6 दिन में। अब ये कहता है ये एक एक दिन का कार्य आएगा, तो ये कहता है बी और सी मिलकर इस कार्य को आरंभ करते हैं। बी और सी मिलकर दोस्तों, बी और सी एक दिन में कितना कार्य करते हैं, 9 और 6 15, यानी कि बी प्लस सी एक दिन में कार्य करते हैं 15 एक दिन का। तो ये कहता है 2 दिन कार्य करते हैं, 2 दिन कार्य करते हैं तो हम 2 से गुणा कर देंगे तो हमारे पास 2 दिन में कितना कार्य करेंगे, 30। ये कहता है शेष कार्य ए कितने दिन में पूरा करेगा, तो 180 टोटल कार्य था, 180 में से 30 इनने कर दिया, बचा कितना हमारा 150 दोस्तों। तो 150 कार्य बचा, ए को करना है सारा का सारा। तो ए एक दिन में कितना कार्य करता है, 10 कार्य करता है दोस्तों। अब इसको हम कट करेंगे तो 0 से 0 कट हो गई, ऊपर आया दोस्तों 15, यानी कि ए उसको कितने दिन में खत्म कर देगा, 15 दिन में खत्म कर देगा दोस्तों। यही क्या हमारा answer option number C is right. इसी तरह की शॉर्ट ट्रिक वीडियो देखने के लिए दोस्तों चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए, ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द प्राप्त हो सके।